रादे रादे हरे कृष्णा कार्थिक मास महात्मे बीश्वा अध्याय आगी की कथा इस प्रकार है अब राजा प्रतु ने पूछा हे देवर्षी नाराथ इसके बाद युद्ध में क्या हुआ तथा वह दैत जलंधर किस प्रकार मारा गया किर्पया मुझे वह कथा सुनाईए नाराथ जी बोले जब गिर्जा वहां से अद्रश हो गई और गंधर माया भी बिलीन हो गई तब भगवान बिर्श द्वज चैतन हो गए उन्होंने लोकिकता ब्यक्त करते हुए बड़ा क्रोध किया और बिसमित मैना जलंधर से युद् जलंधर संकर के बाणों को काटने लगा प्रंतु जब काट न सका तब उसने उन्हें मोहित करने के लिए माया की पारवती करने मान कर अपने रत पर बांद लिया तब अपनी प्रिया पारवती को इस प्रकार कष्ट में पढ़ा देख लोकिक लीला दिखाती हुए संकर जी भैंकर रौद रूप धारण कर लिया आव उनके रौद रूप को दे कोई भी दैत उनके सामने खड़ा होने में समर्थ ना हो सका और सब भागने छिपने लगे यहां तक की सुम निशुम्ब भी समर्थ ना हो सके शिउ जी ने उन सुम निशुम्ब को साप देकर बड़ा और कहा तुम दोनों ने मेरा बड़ा प्राद किया है तुम युद्ध से भागते हो भागते को मारना पाप है इससे मैं तुम्हें अब नहीं मारूंगा परंतु गौरी तुमको अबस्त मारेगी सियु जी के ऐसा कहने पर सागर पुत्र जलंधर क्रोध से अगनी के समान प्रजुलित हो था उसने सियु जी पर घोर बान पर साकर धरती पर अंदिकार कर दिया तब उस दैति की ऐसी चेश्टा देखकर संकर जी बड़े क्रोधित हुए तथा उन्होंने अपने चरणांगु पुष्ठ से बनाए हुए सुदरसन चक्र को चला कर उसका सिर काट लिया एक प्रिचंड सब्द के साथ उसका सिर प्रतवी पर गिर पड़ा और अंजन परवत के समान उसके सरीर के दो खंड हो गए उसके रुधुर्द से संग्राम हुमी ब्याप्त हो गई सिवाग्या से उसका रक्त और मास महार औराव में जाका रक्त का कुंड हो गया सथा उसके सरीर का तेज निकल कर संकर जी में बैसे ही प्रिविश्ट कर गया जैसे ब्रिंदा का तेज गौरी के सरीर में प्रिविश्ट हुआ था जरंधर को मरा देख देवता और सब गंधर प्रिशन हो ग झाल झाल